टॉपिक है वो एपिडाइमल सिस्ट है क्योंकि बहुत से लोग कहते हैं कि आपिडाइमल सिस्ट में को पेन करने चालू कर दिया है एपिडाइमल सिस्ट की वज़ासे में को बहुत डिसकमफर्ट होता है तो ऐसा होता है कि सिस्ट जो होती है न वो ली सिंपल सिस्ट क्योंकि बहुत अलग-अलग होती है, ecogenic, simple cyst भी होती है, hypo iconic, ecogenic cyst होती है, बहुत अलग-अलग cyst के type होते हैं, but अगर आपके पास cyst है और वो आपको pain कर रही है, तो उसके पीछे जानो की कौन सी cyst है, अगर आपके पास कोई भी cyst लिखे तो उसको एक बारी Google जरूर करो, कि वो cyst है क्या, किस तरीके की cyst होती है, क्योंकि जैसे अभी मैंने पिछली एक वीडियो बनाई थी, micro-thilliasis की उपर, तो इसी तरीके से आप एक बारी search जरूर करो, चाहे Google क्योंकि information आपको भी होनी चाहिए, आपका problem क्या है, basically, तो एक बारी अगर आपके पास cyst redact हुआ है, आपकी reports में, तो आप ज़रूर उसको एक बारी Google पर सर्च करो, उसके बाद उसको देखो, जानो कि अगर वो pain create करें, क्योंकि सारी cyst pain नहीं देती है, और सब मैं बोलनों तो cyst का as such कोई role नहीं होता, कि आपको कोई infertility करे, या आपको blockage करे, हाँ कुछ rare cases देखे हैं, बट उनकी cases अलग ह जैसे एक duct का case आया था मारे पास, उनके जो ejaculatory ducts थे, उसके अंदर ही cyst हो गई थी, जिसकी वज़ए से sperm भार नहीं आपाता था, जिसकी वज़ए से वो azoospermia के patient बन गए थे, उसको हम एक तरीके से obstructive azoospermia में count करते हैं, बट वो cyst कहां थी? वो थी ejaculatory ducts में, जहां प अब epidymal cyst होती है, हमारी testis के पीछे एक layer के उपर एक cyst होना, या gant होना, tissue होते हैं, tissue की growth कहीं पे भी हो सकती है, यह समझ लिजे, tissue की growth कहीं पे भी हो सकती है, और वो cyst कहां पर बनी ही है, epidymal के पीछे, जहां पर हमारी veins भी जूड़ी होती है, ऐसा जो अगर मैं आपको एक कुछ rare cases में pain occur करती है, अब उसमें pain हो रहा है, cyst है आपको, उसका अगर मैं normal, अगर मैं बात करूँ कि वो आपको जादा बहुत बड़ा आपको दिक्क्त दे देगे, आप fertility issue आएंगे, या कुछ आपके sperm count लो करेगा, नहीं करता, ऐसा मैं बोलूँ कि बहुत जादा दिक् जब आपको epidemal layer, जब fluid secretion चालू होती है, तब आपको दिक्कत देता है, उसे पहले कुछ नहीं, हम देखते हैं कि बहुत सारे लोगों को epidemidal layer जो है, वो बल्की हो जाती है, अगर आप patients देखते हो, अपनी reports एको, बल्की के साथ cyst होती है, जब बल्की होगी तो it means skin inflammation है, त जब वो आपको pain create करती है, ना कि तब तक तक तो आपको दर्द भी नहीं देती है, तो ऐसी बहुत सारी चीज़े अलग-अलग होती है, बट फिर भी अगर आपको ऐसा लगता है कि नीचे की तरफ गांट है और छूने पर ऐसा लगता है कि कोई knot सी बनी वी है, तो सबसे प गांट लग रही है, वो गांट है कैसी ये भी नहीं पता आपको, तो जाओ, गांट को check करवाओ, scan करवाओ, क्योंकि किसी-किसी जगा पे वो सस्ता है, अगर USG scrotum करवाते हो, ultrasound scrotum करा दो तो सस्ता है, और scrotal doppler करवाओ तो थोड़ा महेंगा बढ़ता है, तो जो आपका सकते हो, ठीक है, किसी भी लाप पे जाओ, और ये scan जरू करो, scan करवाने के बाद अगर आपको report में कुछ लग रहा है, अलग लग रहा है, कुछ भी लग रहा है, या report ऐसे लग रहे कि आपको कोई समझ नहीं आ रहा, तो आप बेचिंतित होगे, हमें बेच सकते हैं, और उ share कर भी नहीं पाया, तो आप बेचिंतित होगे, मेरे को call भी कर सकते हैं, ठीक है, और नीचे दियेवे नंबर पे मेरे को call करी है, उस पे मेरा revert ले लिजे, और आप अपनी report share कर सकते हैं मेरे को, जिससे analyze करके में आपको answer कर सकूँ, और इसके साथ साथ अगर आपको वीड मत कीजे, आप delay मत कीजे, एक जाए, एक छोटा सा scan करवाईए, और आप चाहिए उस scan को photo कीच के WhatsApp पे नंबर दे रहा हूं, मैं नीचे जो नंबर चल रहा है, आप उस नंबर पे में को WhatsApp कर दीजे, तो मेले easy task हो जाएगा, और इसी के साथ साथ अगर आपको कुछ भी जानन है, गांट के बारे में, वेरिको सील के बारे में, या आपको लगता है कि infertility हो रही है, या sperm count कम बन रहे हैं, या इसके साथ साथ आपको निल sperm count के बारे में भी जानना, तो बेचिंतित हो के नीचे दिएवे नंबर पे में को अपने बारे में बता सकते हैं, call कर सकते हैं, WhatsApp कर सकते हैं, या आप एक text भी भेज सकते हैं, और इसी के साथ साथ अगर आपको वीडियो समझ आई हो, पसंद आई हो, और आपको लगता है कि हां में एक like बनता है, तो please like कर दिजेगा, अगर आप मुझे सुनना और देखना चाते हैं, तो please subscribe दिजेगा, और इसी के साथ, bye goodbye, goodbye, और next video में मिलते हैं, next topic के साथ, और next आपकी कोई दिक्कत जो आप मुझे समझना चाहते हैं, उसके साथ, so bye